स्थावण महिने की अश्टमी बहुत सुंदर दिवस है बहुत बहुत बढ़ाईया महाराज सोंबार की अश्टमी का मतलब आपको इंदोर की कथा में बताया था जिस दिन शंकर और पार्वती के मिलन का दिवस हो और केवल एक माता पार्वती के अकेले मिलन का नहीं चोसट योगनिया तक भगवान संकर से मिलने के लिए आती है जिस लड़के की साधी नहीं हो रही हो सुंबार की अश्टमी पढ़ने पर एक लाल फूल चंदन में लगाकर जहां पर असोख सुंदरी का स्थान है उस असोख सुंदरी वाले स्थान पर लिजाकर अगर सुंबार की अश्टमी पढ़ने पर लड़का ये लड़की जिसका विवा नहीं होता वो चणा देता है मातर तीन महीने में उसका भी वापका हो जाता है मातर तीन महीने आश्चोख सुंदरी का स्थान शिव बहुत तकलीफ है और नहीं हो रा काम बहुत दिनों से लगे हो नहीं हो रा हरा मूंग ले जाओ मूंग के दाने तो रहते हैं घर में केवल 31 मुंग के दाने लेकर जाईए, 31 चावल के दाने लेकर जाईए, और 31 ही बेलपत्र लेकर जाईए, जिस दिन सोंबार की अश्टमी हो, कौन से दिन? सोंबार की अश्टमी हो, उस दिन शंकर जी के मंदर में जाओ, पीन चीज़ लेकर जाओ, मुंग के दाने, चावल, बिलपत्र, चावल जो 31 लेकर गए हो, अपनी कामना करकर शंकर जी की देहली पर रख दो, चोखट पर, कहीं पर भी एकांत में उसको रख दिया जाए, मुं नंदी के पास में, जो नंदी का पाउं उचा रहता है, उस पाउं के पास रख दीजिए, और जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो, वो 31 बेल पत्र, अशुक सुन्दरी वाली जो जगा है, आपको पहले बताया है कथा में, अशुक सुन्दरी जी का इस्थान, ये शिवलिंग, य जलाधारी, जहां से पानी बहता है, उसके बीच में एक मोटी सी लाइन होती है, जो शंकर भगवान की छोटी लड़की अशुक सुन्दरी का इस्थान है, शिवजी के तेरा बच्चे हैं, तेरा बच्चे में सबसे छोटी लड़की अशुक सुन्दरी यहीं पर विराजम करकर पीला चंदन, लाल चंदन लगाकर उस पर समर्पित करते जाओ, उसकी डंडी जहां से पानी बहता है, उस और होना चाहिए, आप निवेदन करकर देखो, एक सुमबर की अश्थमी पर करकर देखना, दूसरी सुमबर की अश्थमी आईगी, अपने आपका काम हो गया ह होगा, पावास निवेदन को करो, क्यों भटत रहे, एक मात्र शू मंदर में जाडू लगा रही है, अहिल्या भाई, साधाने नसाभाव, केवल एक जाडू, कई लोग कते हैं मारजी, आप कहते हो मंदर में जाडू रखा है उसे करना चाहिए मंदिर की सफाई जो पुजारी रखा है उसको करना चाहिए मैं आप से पूछना चाहता हूं कि आपके घर में जो तिजोरी है दिवाली पे उसकी सफाई कोन करता नोकर करता है? अरे बोलते तो जाओ नोकर करेगा? नहीं वरकर करेगा? नहीं सिपर करेगा? नहीं तिजोरी की सफाई कोई दूसरा नहीं करता तिजोरी की सफाई हमें करना होती है उसी तरह मंदिर की सफाई ना पुजारी करे ना कोई वरकर करे जो दर्शन करने जाए वो करें क्योंकि यह तिजोरी है हमारी यह तिजोरी है हमारी यहां से हमें मिलता है यह मेरा देवतिदेव महादेव देता है और और धतुरे का फूल दूद का फाल कि आतुरणा और उसमें लगने वाला इक पुष्प आस्था चेनल पर अपलोग देख रहे हुंगे धतुरे के फूल का दर्षप तुरा और धतुरे का फूश्प छोटा सा पोदह एफ और उसमें भी साधर अट्रा नहीं जिस धृतूर्य मे नीचे की यदंडी लाल कलर की होती अगर वोह सुम्भार की आश्टमी को देवधिदेव महादेव को समरपित करी जाती है तो उसके घर में कभी संपदा की कमी नहीं होती है वो धृतूर्य साधर नहीं है धतुरे में भी लाल टंडी जैसे धतुरा गोल होता है उसके नेचे चोटी सी धन्डी देखा है धतुरे के अंदर एक नेचे चोटी सी धन्डी होती है जब तोड़ो 점uage तो वो डंडी का टलर अग篰 या लाल है और कभी हम तो कहेंगे जैसे बड़ी बिमारी जिसको हो जाती है लीवर किड्नी कैंसर आधिक आधिक बड़ी बिमारियों से जो जूज रहा होता है प्रयास करो प्रयास महामर्त्युंजे का जाप करकर महामर्त्युंजे का स्मर्ण करकर एक लाल डंडी का धतूरा प्रयास करना एक धतूरा मिल जाए या पांच धतूरे मिल जाए किसी भी एकांतेश्वर महादेव उपर जो शिव मंदिर एकांत में हो जहां कोई जाता आता नहीं हो वैसे तो अब बहुत मुश्कील है कि एसा मंदिर मिल जाए जहां कोई जाता आता नहीं हो पहले की बात दूसरी है अब बात दूसरी है फिर भी कहीं आप रोड पे से निकल रहे हो एकांतेश्वर महादेव अगर आपका दिख जाए बहुत बिमारियों से गरसी तो हो तो भी महामृत्युन्जे जाप का इस्मर्ण करकर या किसी विद्वत ब्रहमन जन से महामृत्युन्जे मंत्र का जाप कराकर या भगवान शिव के मंत्र का जाप स्वयम करकर वो भी ना बने तो पंचाक्छर मंत्र नमस्षिवाय शडाक्छर मंत्र ओम नमस्षिवाय या श्री शिवाय नमस्थुभ्यम जब कर वो लाल डंडी का धतूरा पाँच एकांतेश्वर महादेव को आप समर्पित कर सकते हैं रोग ठम जाएगा जो दवाई खाओगे वो शरीर को लगना प्रारंब हो जाएगी और आप स्वस्थ होना प्रारंब हो जाएगी अगर बड़ा रोग कि वीवी शंकर के मंदिर में जाओ शिवजी का पूजन करकर जब बापिस आओ तो शंकर भगवान के मंदिर में जो बाहर नंदी बेढ़ता है उसकी कानों में ओम नमश्चिवाई बोलकर अपने मन की कामना उसके कानों में बोलकर आप आजाएए आपकी कामना तीन महीन में अगर कोई काम अटक रहा है नहीं हो रहा है बहुत रयास करा तो भगवान शंकर के मंदिर में पाच बेल पत्र चड़ा यह और संकर भगवान की जो चोटी लड़की सबसे चोटी लड़की जगा पर एक बेल पत्र नंदीकेश्वर पर चड़ाने के बाद भगवान शंकर के मंदिर के बाहर चोफट पर दिया लगा दीजिए साइड में और फिर अपने घर पर आजाईए आपका कारेट सफल होना प्रारम हो जाए नंदीकेश्वर का पूरी दुनिया में केवल एक एक केदारनात की एक प्राइए जहां पर ओम कुंड विराजवान कुणा जो बच्चाहां हलाता है चोटला बोलता है या घुंगा होता है जिसकी वानी नहीं होती वह अगर ऑम कुंड पर लाका ओम बोलने का प्रयास करता है तो जितनी देर तक उसके मूँ से खुन्द की अवाई निकलती है उतनी देर तक ओमकुंड में से पानी का बुलगुला निकलता रहता है और साथ या आड़ वर बोलने से व्यक्ति हकलाना छोड़ देता है और उसकी वाणिया जीती है कि दा नाती ने रसता है आप कैसी वीडियो आप लगों को कैसी लगी है हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो हमारी फुल वाउच करने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद